कथा प्रारंभ होत है, आओ वीर हनुमान, आसन ले ओ प्रेम से धरूं तुम्हारो ध्यान। राधे मेरे स्वामी मैं राधे की दास, जन्म जन्म मोहि दीजियो श्री वृंदावन धाम। बरसाने की राधिका नंद गांव के श्याम, उनके श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। राधे सहित श्री किशोरी सदा ही रखियो मेरो ध्यान। हे राधे किशोरी मेरा कोटि कोटि प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम अगहन मास मार्गशीर्ष मास की प्रमुख कहानियाँ सुनेंगे। इन कहानियों को सुनने से अगहन मास का पूरा फल मिलता है। कहते हैं अगहन मास में शंख पूजा, तीर्थ स्नान, तिल और आंवले का दान करने से मनुष्य के जीवन भर के समस्त पाप धुल जाते हैं। अगहन मास में जरूरी नहीं है कि आप पूरे महीने व्रत रखें। अगर आप स्नान करने के बाद भगवान कृष्ण और विष्णु भगवान के आगे घी का दीपक जलाकर के दो अगरबत्ती जला के इन कहानियों को सुन लेंगे तो भी आपको अगहन मास का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। जब आप इन कहानियों को सुने तो एक लोटा जल और हाथ में गेहूं और चावल के चार दाने रखें और फिर आप इन कहानियों को सुने। उसके बाद चावल और गेहूं के दाने सूर्य नारायण भगवान को लोटे जल से अर्घ देकर छोड़ दें या फिर उस जल और चावल और गेहूं के दाने को तुलसी जी में छोड़ दें। इस तरह आपको अगहन मास का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। अगहन मास को मार्गशीर्ष मास, गोप मास भी कहा जाता है। भगवान विष्णु और कृष्ण भगवान का मास कहा जाता है। मार्गशीर्ष भगवान कृष्ण का एक नाम है। आइए अब हम अगहन मास की प्रमुख कहानियाँ सुनते हैं। इन कहानियों का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। आइए अब हम अगहन मास की प्रमुख कहानियाँ सुनते हैं। एक गांव में एक ब्राह्मण दंपति अपनी दो बेटियों के साथ रहते थे। पुराने जमाने में गांव के लोग ब्राह्मणों को देवता का रूप मानते थे, इसलिए सभी गांव वाले उस ब्राह्मण परिवार को अन्न, वस्त्र, रुपया और सीधा दिया करते थे। मावस पूनम एकादशी को गांव के लोग ब्राह्मण को सीधा देते थे। यही सीधा उस ब्राह्मण दंपति की आजीविका का साधन था। समय उनका सुख में बीत रहा था। गांव में बहुत शांति थी, कोई लड़ाई झगड़े नहीं होते थे। सभी जाति धर्म के लोग प्रेम भाव से रहते थे। नगर के राजा के अधीन सौ गांव आते थे। राजा भी अपनी प्रजा के सुख दुख में हमेशा साथ देते थे, परंतु किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। तब एक बार की बात है कि वह ब्राह्मण दंपति अज्ञात बीमारी से चल बसे।
ब्राह्मण की बेटियों पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। उस समय ब्राह्मण की बेटियों की उम्र बारह या चौदह वर्ष की रही होगी। गांव वालों को जब पता चला तो पूरे गांव में किसी ने भी चूल्हा नहीं जलाया। सभी गांव वाले और सरपंच ने मिलकर ब्राह्मण दंपति का अंतिम संस्कार करवाया। ब्राह्मण दंपति के बारह दिन गांव वालों ने मिलकर पूरे करे। अब सवाल ब्राह्मण की बेटियों के भविष्य का आया। तब सरपंच ने गांव वालों से कहा कि यह बेटियां अब हमारी जिम्मेदारी है, हमें ही इनका भरण पोषण और विवाह आदि करना होगा। सभी गांव वालों ने हाँ में हाँ मिलाई। अब गांव के हर घर में उन दोनों बेटियों के लिए अन्न, वस्त्र, रुपया, सब्जी आदि जाने लगी। सभी गांव वालों ने बढ़ चढ़कर उन दोनों बेटियों की जिम्मेदारी उठा ली। गांव वालों और सरपंच ने मिलकर राजा से उनका राशन का भी इंतजाम करवा दिया। दोनों बहनों में छोटी बहन बड़ी ही समझदार और धार्मिक प्रवृत्ति की थी। घर बाहर और आने जाने वालों का सबका ध्यान रखती थी। समय बीतने लगा। तब एक दिन छोटी बहन ने देखा कि गांव के लोग अगहन मास में गंगा स्नान कर रहे हैं, कथा कहानियां सुन रहे हैं और व्रत कर रहे हैं। तो छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन से कहा कि जीजी, हमें भी अगहन मास में गंगा स्नान करना चाहिए, व्रत करना चाहिए। तब बड़ी बहन बोली कि तू ही कर ले, मेरे से भूख बर्दाश्त नहीं होती है। तब छोटी बहन ने गांव की औरतों के साथ अगहन मास में गंगा स्नान किया, व्रत किया और उनके पास बैठकर कथा कहानियाँ सुनी। पीपल पतवारी पूजती, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ देती, तुलसा जी में जल देती। तब एक बार की बात है, उनके गांव में गंगा नदी बहती थी तो साधु सन्यासियों की एक टोली अगहन मास का स्नान करने के लिए उनके गांव में आकर के ठहरी। जब मास बीत गया तो सभी साधु सन्यासियों की टोली जाने लगी तो बड़ी बहन उन साधु सन्यासियों की टोली में चली गई। छोटी बहन को तो पता भी नहीं चला कि उसकी बड़ी बहन साधु सन्यासियों की टोली के साथ चली गई। जब बड़ी बहन घर में नहीं मिली तो छोटी बहन ने गांव वालों के साथ मिलकर अपनी बहन को पूरे गांव में ढूंढा, लेकिन वह कहीं नहीं मिली। तब गांव के एक भले व्यक्ति ने कहा कि मैंने ब्राह्मण की बड़ी बेटी को साधु सन्यासियों की टोली के साथ जाते हुए देखा था। छोटी बहन ने यह सुना तो उसे बहुत दुख हुआ। तब दूसरे ही दिन गांव में पंचायत बैठाई गई कि बड़ी बेटी भाग गई है, अब हमें छोटी बहन का विवाह जल्दी से किसी समझदार ब्राह्मण युवक से कर देना चाहिए।
तब एक समझदार ब्राह्मण युवक से छोटी बेटी का विवाह करवा दिया। वह युवक घर जवाई बनकर वहीं रहने लगा। इस तरह समय बीतने लगा। तब एक दिन सुबह सुबह ब्राह्मण की बेटी पूजा पाठ कर रही थी, तभी उसे कुछ एहसास हुआ तो वह घर के आंगन में पानी का छिड़काव करने लगी। तुलसी में बार बार जल देने लगी, गाय के खूंटे पर पानी डालने लगी और जोर जोर से बोली कि आग लग गई, आग लग गई, बुझाओ। तभी आवाज़ सुनकर पति की नींद खुल गई। उसका पति बोला कि भगवान, कहाँ आग लग गई, यहाँ तो कुछ भी नहीं जला है, तुम क्यों पानी का छिड़काव कर रही हो? तब छोटी बहन अपने पति से बोली कि मेरी बहन जिन साधु सन्यासियों की टोली के साथ गई थी वहाँ उनकी सबकी झोपड़ियाँ जल गई है, लेकिन मेरी बहन की झोपड़ी की आग मैंने तो बुझा दी है। पति ने जब यह सुना तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। पति बोला, अरे भगवान, तुझे यहाँ बैठे बैठे ही कैसे पता चल गया? तब उसकी पत्नी बोली कि अगर आपको विश्वास नहीं है तो काशी जाकर के देख लो, लेकिन इस बार आप मेरी बहन को साथ लेकर के आना। पति उसी समय तैयारी करके काशी चला गया। तब वहाँ उसने जाकर देखा तो पूरे मैदान में सबकी अधजली झोपड़ियाँ दिखाई दी। वहाँ अफरा तफरी का माहौल था। उस मैदान में एक छोटी सी झोपड़ी थी, लेकिन वह गीली हो रही थी। छोटी बहन का पति उसी झोपड़ी के पास पहुंचा तो उसे वहां एक दुबली पतली सी सन्यासिनी के वेश में एक युवती दिखाई दी। उसने पूछा कि हे देवी, तुम कौन से गांव से हो और तुम्हारा क्या नाम है? तब उस सन्यासिनी ने अपना गांव का नाम और खुद का नाम बताया। तो वह बोला कि मुझे तेरी छोटी बहन ने भेजा है, मैं तेरी छोटी बहन का पति हूँ और तुझे साथ गांव लेकर जाने के लिए आया हूँ। अब तुम वापस अपने गांव चलो और खुद के घर पर चल कर रहो। ऐसा सुनते ही सन्यासिनी वेश में ब्राह्मण की बड़ी बेटी फूट फूट कर रोने लगी और वापस अपनी छोटी बहन के पति के साथ गांव में आ गई। जैसे ही वह गांव में आई और खुद के घर के बाहर आकर खड़ी हुई, तभी छोटी बहन ने कहा कि जीजी, मैं आपको एक शर्त पर ही घर में आने दूंगी। आप शादी करेंगी तभी मैं आपको घर में आने की इजाज़त दूंगी। तब बड़ी बहन बोली कि अब इस उम्र में मुझसे कौन शादी करेगा। तब छोटी बहन बोली, जीजी, भगवान ने सबकी जोड़ियां पहले से ही बनाई होती है, आपका जोड़ीदार भी कुंवारा ही होगा, इसलिए आपको शादी करके ही इस घर में आना होगा। उसके बाद छोटी बहन ने एक समझदार लड़के को देखकर अपनी बड़ी बहन की शादी करवा दी। शादी करने के बाद बड़ी बहन अपने ससुराल में जाकर रहने लगी, लेकिन भाग्य को कुछ और ही मंजूर था। शादी के साल भर बाद ही बड़ी बहन के पति को कोढ़ हो गया। बड़ी बहन ने अपने पति की खूब सेवा पानी करी। कुछ ही दिनों में कोढ़ पर मक्खियां भिनभिनाने लगी, खून रिसने लगा तो बड़ी बहन बार बार हवा करके मक्खियां उड़ाती और कपड़े से खून पोंछती और गीला कपड़ा कोढ़ वाली जगह फेरती और जंगल से जड़ी बूटियां लाकर पीसती और अपने पति के कोढ़ वाली जगह पर लेप लगाती। इस तरह समय बीतने लगा। साल भर बाद जब दोबारा अगहन मास का महीना आया तो उनके गांव में भागवत कथा करवाने के लिए मथुरा वृंदावन से साधु सन्यासियों और महात्माओं की टोली आई। गांव में खाली मैदान में एक बड़ा सा शामियाना लगाया गया, दरियां बिछाई गई, लाउड स्पीकर बाजे पेटी वाले बैठाए गए। मथुरा वृंदावन की टोली ने पूरे गांव में ढिंढोरा पिटवाया कि आज से गांव में भागवत कथा महात्मा जी सुनाएंगे, इसलिए सभी को आकर के भागवत कथा सुननी है। तब उस भागवत कथा को सुनने के लिए पूरे नगरवासी और ब्राह्मण की छोटी बेटी, राजा रानी, मंत्री सभी गए। पांडाल में राजा रानी और मंत्रियों को ऊंचे आसन पर बैठाया गया। खूब सारी कुर्सियां लगाई गई, दरियां बिछाई गई। जब कोढ़ी को पता चला तो वह अपनी पत्नी से बोला कि मुझे भी भागवत कथा सुननी है, तू मुझे भी वहां लेकर के चल। तब बड़ी बहन अपने पति को अपनी पीठ पर लाद कर भागवत कथा वाले पांडाल में पहुंची। जैसे ही वह पांडाल में पहुंची तो गांव के लोगों ने उसे अंदर आने से रोक दिया। तब कोढ़ी पति और उसकी बड़ी बहन पांडाल के बाहर बैठकर ही भागवत कथा सुनने लगे। अगहन मास का महीना था, बहुत तेज सर्दी पड़ रही थी, तेज तेज ठंडी हवाएं चल रही थी, परंतु पांडाल के अंदर बैठे किसी को भी उनके ऊपर दया नहीं आई। पांडाल के अंदर अमीर गरीब, छोटा राजा रानी सब बैठे थे, लेकिन किसी ने भी उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया। जो भी उनको देखता वह हीन भावना से देखकर नाक मुंह सिकोड़कर अंदर पांडाल में चले जाते। भागवत कथा चलते चलते पाँच छह दिन बीत गए। कोढ़ी और उसकी पत्नी पांडाल के बाहर बैठकर ही भागवत कथा सुनने लगे। सातवें दिन मौसम और भी खराब था, तेज तेज हवाएं चल रही थी, बरसात हो रही थी। कोढ़ी पति और उसकी पत्नी पांडाल के बाहर ठंड और बरसात में बैठकर ही भागवत कथा सुन रहे थे। उनके तप और उनकी दृढ़ इच्छा शक्ति को देखकर ऊपर स्वर्ग में भगवान का सिंहासन डोल पड़ा। तब ब्रह्मा विष्णु महेश का सिंहासन डोल पड़ा। तब ब्रह्मा विष्णु महेश अचंभित हो गए कि मृत्यु लोक में कौन है जिसके तप से हमारा सिंहासन डोल पड़ा। तब नारद मुनि वहां आए और बोले कि हे देवताओं, हे ब्रह्मा विष्णु महेश, मृत्युलोक में एक कोढ़ी और उसकी पत्नी तेज सर्दी और बारिश में खुले मैदान में बैठ कर के भागवत कथा सुन रहे हैं। तब विष्णु भगवान माता लक्ष्मी और नारद मुनि को लेकर देव विमान में बैठकर उसी गांव में प्रांगण में उतरे। देव विमान के वहां पहुंचते ही वह पांडाल, वह बड़ा सा शामियाना उड़ गया। अंदर बैठे लोग इधर उधर भागने लगे। देव विमान को देखकर सभी गांव वाले, राजा रानी मंत्री भागवत कथा छोड़कर उस दिशा की ओर दौड़े जिस दिशा में भगवान का देव विमान उतरा था। देव विमान वहां उतरा तो उसमें से देवदूतों ने कोढ़ी को और उसकी पत्नी को अपने देव विमान में बैठा लिया और वे अंतर्ध्यान हो गए। सभी गांव वालों के साथ राजा रानी मंत्री सभी दरबारी सभी साधु सन्यासियों को बहुत शर्मिंदगी हुई। अब गांव के एक बुजुर्ग व्यक्ति ने कहा कि तुम सब की सोच बहुत छोटी थी जो तुमने इस कोढ़ी को और इसकी पत्नी को पांडाल के अंदर बैठा कर के भागवत कथा नहीं सुनने दी। अगर तुमने उनको सुनने दिया होता तो आज भगवान के दर्शन हम सभी को होते और आज हम भी इस बियाण में बैठकर बैकुंठ में जाते। वृंदावन से भागवत कथा सुनाने आई टोली को भी बड़ी शर्मिंदगी हुई और वे हाथ मलते ही रह गए। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस कथा का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। आइए अब हम अगहन मास में सुनी जाने वाली केले के पेड़ को सींचने की कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक वेश्या दंपति अपने बेटा बहू और बेटी के साथ रहते थे। वेश्या दंपति के बेटे की बहू अगहन मास में केले के पेड़ को सींचती, पूजा करती और गुरुवार का व्रत करती थी। और जब वह व्रत करने जाती थी तो अपनी कुंवारी ननद को भी साथ ले जाती थी। केले के पेड़ को सींचते समय, पूजा करते समय वह मनी मन कहती कि हे भगवान, अगर आप मुझे बेटा दे देंगे तो मैं अपनी ननद की शादी आपके साथ करवा दूंगी। भाभी ने पूरे अगहन मास में केले के पेड़ की पूजा करी, रोज घी का दीपक जलाती, गुरुवार का व्रत करती और यही विनती करती। तब भगवान ने सोचा कि आज मैं इसकी सुन लेता हूँ और मैं देखूं कि यह मेरा ब्याह अपनी ननद से कैसे कराती है। इस तरह समय बीतने लगा। तीन चार महीने के बाद ही भाभी को गर्भ ठहर गया और नवे महीने में उसे सुंदर पुत्र पैदा हुआ। लेकिन भाभी अपना वचन भूल गई। सवा महीने के बाद जब भाभी अपने बच्चे को लेकर मुंह उठने मायके जा रही थी तो उसी रास्ते से गई जहां पर वह केले के पेड़ को सींचने और पूजा करने जाती थी।
जैसे ही वह केले के पेड़ के नीचे से गुजरी तो वहां वह पेड़ जोर जोर से हिलने लगा और आकाशवाणी हुई कि तू अपना वचन भूल गई है। तूने कहा था कि जब मैं तुझे बेटा दूंगा तो तू अपनी ननद की शादी मेरे साथ करवा देगी। अब तू अपनी ननद की शादी मेरे साथ करवा। ऐसी आकाशवाणी सुनते ही भाभी डर गई। उसने सब तरफ देखा लेकिन उसे कोई दिखाई नहीं दिया। वह कांपती और डरती हुई जल्दी जल्दी उसने कदम बढ़ाए और वह अपने मायके में आ गई। जैसे ही वह अपने मायके में पहुंची तो उसके माता पिता बहुत खुश हुए। अपने बेटी और नवासे को देखकर उनको बहुत खुशी हुई, लेकिन भाभी का मन मायके में नहीं लग रहा था। भाभी के माता पिता ने अपनी बेटी से परेशानी का कारण पूछा, लेकिन उसने किसी को कुछ नहीं कहा। कुछ दिनों मायके में रहने के बाद वह वापस ससुराल में आई, लेकिन वह उस रास्ते से नहीं आई जिस रास्ते में वह केले का पेड़ था। वह दूसरे रास्ते से ससुराल में आ गई। ससुराल में आने के बाद भी वह परेशान ही रही। भाभी के सास ससुर और पति ने उससे पूछा कि जब तुम मायके गई थी तो बहुत खुश थी, लेकिन मायके से आने के बाद तुम कुछ उदास दिखाई दे रही हो। क्या मायके में किसी ने तुम्हें कुछ उल्टा सीधा तो नहीं कह दिया? भाभी ने हंसते हुए कहा कि नहीं, मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा, बस मुझे कुछ कमजोरी महसूस हो रही है। तब उसके सास ससुर और पति ने कहा कि हम कुछ दिनों के लिए काम वाली लगा लेते हैं, तुम कुछ दिनों आराम कर लो। घर में कपड़े, झाड़ू पोछा, बर्तन करने के लिए काम वाली आने लगी, लेकिन फिर भी भाभी दिन पर दिन सूखने लगी, कमजोर होने लगी। उसकी भूख, प्यास, नींद सब गायब हो गई। परिवार में सबने उससे पूछा कि क्या बात है, तुम क्यों इतनी दुखी हो और क्यों तुम कमजोर होती जा रही हो? तब सास ससुर और पति ने उसे डॉक्टर, नीम हकीम, वेद सभी को दिखाया, लेकिन सब ने कहा कि यह स्वस्थ है, इसे कोई बीमारी नहीं है। इस तरह फिर से एक साल बीत गया और अगहन मास आ गया। तभी घर के दरवाजे पर एक सुंदर नवयुवक आया। साहूकार दंपति को उसने प्रणाम किया और कहा कि मैं आपकी बहू का मुंह बोला भाई हूँ। भाभी को बुलाया और पूछा कि तुम्हारा कोई मुंह बोला भाई है, वह आया है। भाभी दरवाजे पर आई और पूछा कि आप कौन हैं? मेरा तो कोई मुंह बोला भाई नहीं है। तब नवयुवक धीरे से बोला कि भाभी, मैं तो वही केले का पेड़ हूँ। मैं आपको याद दिलाने आया हूँ कि आप अपनी ननद से मेरी शादी कब करवाओगी। भाभी थर थर कांपने लगी। नवयुवक अंदर साहूकार दंपति के पास आकर के बैठ गया और उसने कहा कि माँ बाबूजी, मैं बाहर गांव कमाने गया हुआ था, तब मेरी बहन बहुत छोटी थी। मैं कुछ दिन पहले ही गांव आया हूँ। मैं अपनी मुंह बोली बहन से मिलने चला आया। साहूकार दंपति बोले कि अरे साडू भाई, आए हो तो कुछ दिन हमारे साथ ही ठहरो। इस तरह परिवार में वह नवयुवक रहने लगा। उस नवयुवक का व्यवहार बहुत अच्छा था। कुछ दिनों में ही उसने सबका मन जीत लिया।
तब साहूकार दंपति ने अपनी बहू के मुंह बोले भाई से अपनी लड़की की रिश्ते की बात चलाई। बहू को जब यह पता चला तो उसे बहुत खुशी हुई। तब वह मनी मन सोचने लगी कि मेरी तो परेशानी ही खत्म हो गई। और इस तरह उस नवयुवक के साथ भाभी की ननद का विवाह तय हो गया। भाभी ने बढ़ चढ़कर विवाह की तैयारी करी और धूमधाम से मुंह बोले भाई के साथ अपनी ननद की शादी करवा दी। शादी होने के बाद ननद अपने पति के साथ चली गई। समय बीतने लगा। कुछ महीनों के बाद पहला त्योहार आया तो साहूकार दंपति ने अपने बेटा बहू से कहा कि पहला त्योहार आया है, तुम दोनों अपनी बहन से मिलने के लिए जाओ और उसके लिए गहने गांठे कपड़े भी लेकर के जाओ। बेटे ने कहा कि ठीक है माँ बाबूजी, हम चले जाएंगे। लेकिन भाभी के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। वह सोच में पड़ गई कि मैं इन्हें कहाँ लेकर के जाऊं, कहाँ है मेरा मुंह भोला भाई, मैं अब इनको क्या बताऊं। तब उसी दिन वह उसी केले के पेड़ के पास गई और विनती करने लगी कि हे भगवान, आपने मेरी ननद से विवाह किया है, अब मेरे पति और सास ससुर कह रहे हैं कि पहले त्योहार पर ननद के ससुराल में जाओ, अब मैं उन्हें कहाँ लेकर के आऊं। तभी वहां आकाशवाणी हुई कि तुम इसी पेड़ के पास आ जाना, लेकिन सवा पहर से ज़्यादा मत रुकना। भाभी खुशी खुशी घर आई और पहले त्योहार के दिन अपनी ननद को देने के लिए साड़ी, गहने, कपड़े, मिठाई लेकर अपने पति और बच्चे के साथ उसी केले के पेड़ के पास पहुंचे तो उस केले के पेड़ की जगह बहुत सुंदर महल नुमा मकान था। नौकर चाकर, हाथी, घोड़े, ऊंट थे। भाभी भी देखकर आश्चर्य में पड़ गई। सुंदर नवयुवक व ननद ठाठ की जिंदगी जी रहे थे। भाभी को देखते ही ननद गले से लग गई और बोली कि भाभी, आपकी वजह से ही मुझे यह वर मिला है। मुझे आपके अगहन मास में केले का पेड़ सींचने का फल मिला है। बहन ने अपने भाभी और भाई भतीजे का खूब आदर सत्कार किया। भाभी ने भी अपने मुंह बोले भाई को प्रणाम किया। सवा प्रहर होते ही भाभी ने अपने पति से कहा कि अब हमें चलना चाहिए, बहुत देर हो गई है। लेकिन पति का तो वहां से जाने का मन ही नहीं हो रहा था। भाभी बोली कि मेरा बच्चा परेशान हो रहा है, हमें चलना चाहिए। तब भाभी अपने बच्चे और पति को लेकर वहां से विदा हो लिए। थोड़ी दूर आगे जाने के बाद भाभी से उसका पति बोला कि मेरी छतरी तो वहीं रह गई है, चलो हम छतरी लेकर के आते हैं। भाभी ने अपने पति को बहुत मना किया, लेकिन वह नहीं माना। तब वे वापस उसी स्थान पर पहुंचे, लेकिन वहां पहले जैसा कोई महल माड़िया नहीं था। वहां उजाड़ वन था और वहां केवल केले का एक पेड़ था जिस पर भाई की छतरी लटकी हुई थी। भाई यह देखकर आश्चर्य में पड़ गया। उसने कहा, तेरे मुंह बोले भाई का महल कहाँ चला गया? एक क्षण पहले यहाँ सब कुछ था, नौकर चाकर, महल, हाथी, घोड़े, ऊंट, ठाट बाट था, वह सब कहाँ गायब हो गया? सच सच बता, तूने मेरी बहन की शादी किसी भूत प्रेत से तो नहीं करवा दी?
तब भाभी ने अपने पति को पूरी सच्चाई बताई, लेकिन भाई को विश्वास नहीं हुआ। तब भाभी ने केले देवता से विनती करी कि हे भगवान, अब आप ही मेरी लाज बचाइए। तभी वहां विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी प्रकट हो गए। तब विष्णु भगवान ने कहा कि जो भी अगहन मास में गुरुवार का व्रत करता है, पूरे अगहन मास में केले के पेड़ को सींचता है, घी का दीपक जलाता है, 108 परिक्रमा करता है और गुरुवार के दिन पीला खाता है, पीला पहनता है और अन्न वस्त्र रुपया गरीबों में दान करता है, मैं सदैव उनके साथ होता हूँ। उनका घर मैं अन्न धन के भंडार से भर देता हूँ। उस घर में लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। ऐसा सुनते ही भाभी का पति हाथ जोड़कर भगवान के चरणों में गिर पड़ा। इस कहानी सुनने का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक अमीर सेठ अपने एक छोटे भाई के साथ रहता था। वह अमीर सेठ बड़ा ही दयालु, सबकी मदद करने वाला धर्मात्मा पुरुष था। वह सभी तरह के व्रत उपवास किया करता था। आए दिन गरीबों को अन्न वस्त्र रुपया दान करता था। उसी नगर में एक चमार जाति का भोला नाम का युवक भी रहता था। एक बार अमीर सेठ के छोटे भाई ने अपने बड़े भाई की संपत्ति और धन को धोखे से हड़प लिया। अमीर सेठ ने अपने भाई को कुछ नहीं कहा। उसने सिर्फ इतना कहा कि जिसकी किस्मत में जो होगा वो उसे मिलकर ही रहेगा। इस तरह समय बीतने लगा। उधर वह चमार जाति का भोला युवक लोगों से रुपये उधार लेकर ही अपना घर चलाता था। वह कभी एक से रुपया उधार लेता तो कभी दूसरे से तो कभी तीसरे से। वह अलग अलग रोगों से रुपये उधार लेता था और रुपया उधार लेकर कभी पहले वाले को चुका देता तो कभी दूसरे वाले को चुका देता। इसी तरह वह धोखे से अपना घर चला रहा था। वह कोई मेहनत मजदूरी नहीं करता था। समय बीतने लगा। तब मार्गशीर्ष मास का महीना आया। तब अमीर सेठ गंगा स्नान करने के लिए हरिद्वार में गया और वहां पर उसने पांच पंडितों से पूजा पाठ यज्ञ हवन करवाया। इसे संयोगी कहें कि उसी दिन वह भोला नाम का चमार जाति का युवक भी गंगा स्नान करने के लिए हरिद्वार पहुंच गया। जब भोले ने अपने ही गांव के अमीर सेठ को देखा तो वह मनी मन सोचने लगा कि इनकी पूजा को मुझे देखना चाहिए। वह मनी मन सोचने लगा कि ये अमीर सेठ किस प्रकार की पूजा पाठ करते हैं। पूरी उम्र तो ये लोगों के धन को हड़पते हैं और बाद में अपने पापों को धोने के लिए गंगा जी में आकर पूजा पाठ कराते हैं और स्नान कराते हैं।
मुझे भी इनकी पूजा पाठ देखनी चाहिए कि ये कैसे पूजा पाठ करते हैं। मैं भी इसी की तरह पूजा पाठ करूँगा, शायद मैं भी अमीर बन जाऊं। ऐसा सोचकर वह भोला वहीं बैठकर अमीर सेठ की पूजा होते हुए देखने लगा। पूजा होने के बाद अमीर सेठ ने पंडितों से कहा कि पंडित जी, मेरे छोटे भाई ने मेरी संपत्ति और मेरे धन को हड़प लिया, इसलिए मैं उस संपत्ति और धन को गंगा मैया में तिलांजलि देना चाहता हूँ। तब पंडित जी ने सेठ के हाथ में जल, पुष्प, चावल, रोली मोली चावल रखकर गंगा मैया में तिलांजलि दिलवा दी। उसके बाद अमीर सेठ ने पंडितों को दक्षिणा के रुपए और अन्न वस्त्र रुपया दिया और प्रणाम करके वहां से चला गया। अमीर सेठ के जाने के बाद भोला भी उन्हीं पंडितों के पास गया और बोला कि पंडित जी, आपने जैसी पूजा इस अमीर सेठ को करवाई है वैसी ही मुझे भी करवा दीजिए। तब पांच पंडितों ने कहा कि बेटा, इसके लिए तुम्हें बहुत सी दक्षिणा देनी पड़ेगी। तब भोला ने कहा कि मुझे पांच पंडितों की जरूरत नहीं, आप एक पंडित ही मेरी पूजा करवा दीजिए। तब एक पंडित ने भोला से वहां बैठकर पूजा करवाई। पूजा करवाने के बाद भोला ने पंडित जी से कहा कि पंडित जी, मैंने पाँच छह लोगों से रुपये उधार ले रखे हैं, आप उन रुपयों को गंगा मैया में तिलांजलि दिलवा दीजिए। पंडित जी को यह सुनते ही भोला के ऊपर हंसी आई और बोले कि बेटा, वो पैसे तो तुमने उधार लिए हैं, वह पैसे तो तुम्हें लौटाने होंगे, क्योंकि उधार के रुपयों की गंगा मैया में तिलांजलि नहीं देते हैं। लेकिन भोला बोला कि पंडित जी, जैसा मैं कहता हूँ आप तो वैसा ही कर दीजिए। पंडित जी ने वैसा ही कर दिया। इस तरह समय बीतने लगा। तब एक दिन जब दोनों की मृत्यु का समय आया तो इसे संयोग ही कहें कि सेठ और भोला दोनों की मृत्यु एक ही दिन हो गई। जब उनकी आत्मा भगवान की चौखट पर पहुंची तो उनके कर्मों का लेखा जोखा पड़ा गया। तब सेठ को स्वर्ग का वास और भोले को नरक का वास मिला, क्योंकि उसने उधार के पैसों की गंगा मैया में तिलांजलि दी थी, जो गंगा मैया ने स्वीकार नहीं करी। हे विष्णु भगवान, जैसा सुख जैसा स्वर्ग आपने सेठ को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम अगहन मास के स्नान की एक अन्य कहानी सुनते हैं। बात सतयुग के जमाने की है। तब लोगों में भक्ति में बहुत आस्था थी। हर घर में कथा, प्रवचन, सत्संग हुआ करता था। कोई भागवत करवाता, कोई रामायण का पाठ करवाता, कोई नरसिंह के मायरे का आयोजन करता, कोई राम कथा, कोई शिव कथा, कोई श्याम कथा का आयोजन करवाता था। एक दिन भी खाली नहीं जाता था। हर जगह भक्ति में वातावरण था। हर कोई राम राम श्याम श्याम किया करता था।
वातावरण में नारायण नारायण गुंजायमान रहने लगा। तब एक दिन बैकुंठ में भगवान विष्णु माता लक्ष्मी से बोले कि हे देखो देवी, सब जगह नारायण नारायण की ध्वनि गूंज रही है, लोगों में भगवान के प्रति आस्था बढ़ रही है। तब माता लक्ष्मी बोली कि वो आपका नाम लेकर मुझे पाना चाहते हैं, वो लालची और स्वार्थी प्रवृत्ति के लोग हैं। तब भगवान विष्णु ने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो ऐसा क्यों करेंगे। तब माता लक्ष्मी बोली कि चलो हम उनकी परीक्षा लेने के लिए मृत्युलोक में चलते हैं। उस समय अगहन मास चल रहा था। अगहन मास के शुरू होते ही माता लक्ष्मी और विष्णु भगवान ने एक योजना बनाई। उन्होंने साधु और साध्वी का वेश बनाया और अगहन मास में उन गांव वालों की परीक्षा लेने के लिए उस गांव में पहुंच गए। सबसे पहले विष्णु भगवान एक साधु के वेश में एक गांव में चौपाल पर पहुंचे। वहां सभी गांव के स्त्री पुरुष सरपंच बैठे हुए थे। सभी साधु को देखकर खड़े हो गए और प्रणाम करने लगे। तब विष्णु रूप में साधु गांव वालों से बोले कि मैं केदारनाथ से आया हूँ, मैं आपके गांव में भागवत कथा करना चाहता हूँ। तब सरपंच बोले कि नेकी और पूछ पूछ, जरूर कीजिए साधु महात्मा जी, मैं सारा बंदोबस्त कर दूंगा, आपके रहने और खाने का इंतजाम भी हो जाएगा, कोई परेशानी नहीं होगी, बाजा पेटी वाले गांव में ही मिल जाएंगे। तब दूसरे ही दिन गांव में चौपाल पर बड़ा सा शामियाना लगाया गया, ठंडे जल का बंदोबस्त किया गया। पहले दिन से ही बहुत से स्त्री पुरुष बच्चे भागवत कथा सुनने के लिए पहुंच गए। इस तरह तीन दिन निकल गए। चौथे दिन माता लक्ष्मी एक साध्वी का वेश बना करके उसी गांव में पहुंच गई। तब माता लक्ष्मी जो साध्वी वेश में थी, उन्होंने एक घर का दरवाजा खटखटाया। उसमें से एक बीमार महिला बाहर निकली और साध्वी वेश में माता लक्ष्मी उस महिला से पानी और कुछ खाने को मांगा। तब वह बीमार महिला खाने की थाली, पानी का गिलास दिया। साध्वी वहीं चबूतरे पर बैठकर खाने लगी। बातों ही बातों में साध्वी ने पूछा कि तुम्हारे गांव में एक नामी महात्मा जी भागवत कथा कर रहे हैं, तुम क्यों नहीं गई? तब वह महिला बोली कि मैं कुछ दिनों से बीमार हूँ, इसलिए मैं घर पर ही हूँ। तभी साध्वी का खाना पूरा हो गया। तब साध्वी उस महिला से बोली कि लो तुम्हारी थाली और गिलास ले जाओ। उस महिला ने थाली और गिलास ले जा कर के अंदर रख दिया। थोड़ी ही देर में वह गिलास चांदी का और थाली सोने की हो गई। उस महिला को बड़ा आश्चर्य आया। वह जल्दी जल्दी घर के बाहर आई और साध्वी को देखने लगी, लेकिन दूर तक उसे साध्वी कहीं दिखाई नहीं दी।
शाम को चौपाल पर साध्वी की चर्चा होने लगी। सभी आपस में कानाफूसी करने लगे, अगर हम भी घर पर रहते तो हमें भी चांदी और सोने के बर्तन मिलते। दूसरे दिन कथा के समय बहुत कम लोग कथा सुनने के लिए पहुंचे। तब विष्णु रूप में साधु महात्मा ने पूछा कि आज कथा सुनने के लिए इतने कम लोग क्यों आए हैं? तब सरपंच ने साध्वी वाली बात बताई। विष्णु भगवान समझ गए कि माता लक्ष्मी गांव में प्रवेश कर चुकी है। उधर चौपाल पर कथा हो रही थी और इधर माता लक्ष्मी गांव में फिर से एक घर का दरवाजा खटखटाया और उन्होंने खाना और पानी मांगा। खाना खाने के बाद साध्वी ने उन्हें उनकी थाली और गिलास उन्हें लौटा दिया और वे वहां से आगे चली गई। जैसे ही उन लोगों ने थाली और गिलास ले जाकर के घर के अंदर रखा तो गिलास चांदी का थाली सोने में बदल गई। अब तो सभी स्त्री पुरुष चाहने लगे कि अब वह साध्वी हमारे घर आए। इस तरह वह लक्ष्मी रूप में साध्वी उस दिन गांव में अनेक लोगों के घरों में गई। जिनके घरों में गई उनका घर धन धान्य से भर गया। सभी लोगों ने उस लक्ष्मी रूपी साध्वी से कहा कि आप रोज हमारे घर खाना खाने के लिए आया करो। अगले दिन फिर से कथा शुरू हुई, लेकिन उस दिन कथा सुनने के लिए कोई भी नहीं आया। यहाँ तक कि सरपंच भी कथा सुनने के लिए नहीं पहुँचा। उस दिन माता लक्ष्मी सरपंच के घर पहुँच गई। सरपंच साध्वी रूप में माता लक्ष्मी को देख कर बोला कि आइए माता जी, आप हमारे घर में आइए, आज मैं आपको छत्तीस तरह के पकवान खिलाऊंगा। तब माता लक्ष्मी जो साध्वी वेश में थी वो सरपंच से बोली, भक्त मैं तेरे घर में नहीं आऊंगी क्योंकि तूने उस साधु महात्मा को इस गांव में ठहराया है। पहले तुम अपने गांव से उस साधु को निकाल कर के आओ। जब तुम उस साधु को अपने गांव से चौपाल से धक्के देकर निकाल दोगे तभी मैं तुम्हारे घर में प्रवेश करूंगी। उसी समय वह सरपंच चौपाल पर साधु महात्मा के पास पहुंचा और बोला कि अरे ओ ढोंगी साधु, तू अभी इसी गांव से चला जा, इस गांव में अब वह साध्वी ही रहेगी। सारे गांव वाले एक साथ उस साधु रूप में विष्णु भगवान से बोले कि हाँ हाँ, अब हमारे गांव में वह साध्वी ही रहेगी। सबने उस साधु रूप में विष्णु भगवान को गांव से चले जाने को कहा। तब साधु रूप में विष्णु भगवान बोले कि अरे गांव वालों, अरे सरपंच, कथा दो दिन की शेष रह गई है, मुझे अपनी कथा पूरी तो करने दो, उसके बाद मैं स्वयं चला जाऊंगा। लेकिन सभी गांव वालों ने कथा सुनने से इनकार कर दिया।
तभी भगवान विष्णु जो साधु वेश में थे, वे साध्वी बनी माता लक्ष्मी की ओर देखते हुए बोले कि तुम सही कह रही थी, लेकिन मैं भी सही हूँ। जहाँ जहाँ कथा प्रवचन सत्संग होगा वहाँ लक्ष्मी जरूर आएगी। और ऐसा कहकर भगवान विष्णु वहाँ से अंतर्ध्यान हो गए। सभी गांव वाले आश्चर्यचकित हो गए कि साधु अचानक से कैसे गायब हो गया। तभी वह सरपंच साध्वी रूप में लक्ष्मी माता से बोला कि हे देवी, अब आप मेरे घर चलिए और मैं आपको छत्तीस तरह के व्यंजन खिलाऊंगा। अब आप इसी गांव में रहना, मैं आपके रहने और खाने का बंदोबस्त भी कर दूंगा। तब माता लक्ष्मी सरपंच से और पूरे गांव वालों से बोली कि अरे मूर्खों, अरे स्वार्थी लोगों, मैं कोई साध्वी नहीं हूँ। तुम्हारे गांव में सभी मूर्ख और स्वार्थी लोग रहते हैं। मैं तो साक्षात लक्ष्मी हूँ। जहाँ नारायण होते हैं मैं वहीं रहती हूँ। तुमने जिस साधु को यहाँ से जाने को कहा वह स्वयं नारायण थे। जिस घर में नारायण नहीं पूजे जाते मैं उस घर में वास नहीं करती। जिस घर में लक्ष्मी नारायण की पूजा होती है वह घर घर नहीं विष्णु धाम कहलाता है। ऐसा कहते ही माता लक्ष्मी भी वहाँ से अंतर्ध्यान हो गई। इसलिए आज कलयुग में हर घर में पूजा, प्रवचन, कथाएं, पाठ, भागवत का आयोजन होता है, क्योंकि जहाँ जहाँ कथाएं, प्रवचन, भागवत होती है वहाँ वहाँ माता लक्ष्मी के साथ विष्णु भगवान भी विराजमान होते हैं। इस कथा का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक विधवा महिला अपनी बेटी के साथ रहती थी। दोनों माँ बेटी सिलाई बुनाई करके ही अपना पेट पालती थी। दोनों माँ बेटी अगहन मास का स्नान करती, व्रत करती थी और गुरुवार को उपवास रखती थी। विधवा महिला की बेटी का नाम राधा था। वह रोज पनघट पर पानी भरने के लिए जाती थी। तब एक बार की बात है, अगहन मास का महीना चल रहा था। दोनों माँ बेटी का अगहन मास का स्नान और व्रत चल रहे थे। ऊपर बैकुंठ में माता लक्ष्मी यह सब कुछ देख रही थी। तब माता लक्ष्मी ने भगवान विष्णु से कहा कि हे देव, मृत्युलोक में एक विधवा महिला और उसकी बेटी पूरे नियम धर्म से अगहन मास का स्नान करते हैं, व्रत करते हैं और गुरुवार को उपवास रखते हैं। अगर आज हम इनकी नहीं सुनेंगे तो कलयुग में हमें कौन मानेगा।
तब भगवान विष्णु स्वयं यही चाहते थे। तब उन्होंने माता लक्ष्मी को साथ लिया और मृत्युलोक में एक ब्राह्मण दंपति का वेश बना करके उसी पनघट पर आकर के बैठ गए। तभी राधा वहां पानी भरने के लिए आई। जैसे ही राधा पानी भर कर जाने लगी तो वृद्ध दंपति वेश में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी ने राधा से कहा कि बेटी, हम बहुत दूर गांव से आए हैं, हमें आज रात्रि के लिए आसरा चाहिए और जो हमें आसरा देते हैं वे हमें भोजन भी खिलाते हैं। क्या तुम हमें एक रात्रि का आसरा दोगी और आज रात्रि का क्या तुम हमें भोजन खिलाओगी? तब वह राधा बोली कि हे ब्राह्मण देव, मैं अपनी माँ से पूछ कर आती हूँ। राधा भागी भागी अपनी माँ के पास आई और पूरी बात बताई। तो माँ ने कहा कि बेटी, हम दोनों के भोजन करने के बाद कुछ बचता ही नहीं है, हम उन्हें क्या खिलाएंगे और क्या पिलाएंगे? तो राधा बोली कि माँ, आज तो हमारा अगहन मास का उपवास है, आज तो हम कुछ खाते ही नहीं हैं, हम अपने हिस्से का खाना उन्हें खिला देंगे। माँ, तुम ही तो कहती हो कि अतिथि देवता होते हैं। तब माँ ने अपनी बेटी के सिर पर हाथ रखा और कहा कि बेटी, तू सही कहती है, जा तू उन्हें बुला कर के ले आ। राधा भागी भागी पुनः पनघट पर आई और बुजुर्ग ब्राह्मण दंपति को आदर के साथ घर लेकर के आई और उन्हें आसन पर बैठाया, थाल परोसकर उन्हें खाना खिलाया। खाना खाने के बाद वे दोनों बोले कि हम थोड़ी देर विश्राम करना चाहते हैं। तब दोनों माँ बेटी ने उन्हें अंदर कमरे में सुला दिया। उनके एक कमरे का मकान था। दोनों माँ बेटी ब्राह्मण दंपति को अंदर कमरे में सुलाने के बाद दोनों माँ बेटी आंगन में दरी बिछा कर के सो गई। उस दिन उनका अगहन मास का बृहस्पतिवार का व्रत था। उस दिन उन्होंने पानी पिया और वे सो गई। इस तरह सुबह हो गई। दोनों माँ बेटी सुबह उठी। उठकर उन्होंने अंदर कमरे में अतिथि को देखने के लिए गई तो देखा वहाँ अतिथि नहीं थे। उनके एक कमरे का मकान बहुत सुंदर महल में बदल गया। पूरे घर में अन्न धन के भंडार भरे पड़े थे। दोनों माँ बेटी यह देखकर आश्चर्य में पड़ गई। तब माँ बोली कि बेटी, तुझे ये ब्राह्मण दंपति कहाँ मिले थे? बेटी ने कहा कि माँ, वे दोनों मुझे पनघट पर मिले थे। तब दोनों माँ बेटी भागी भागी पनघट पर देखने के लिए आई तो वे वहीं बैठे हुए थे। तब माँ बेटी उनके चरणों में गिर पड़े। तब माँ पूछने लगी कि हे ब्राह्मण देव, आप कौन हैं? कृपया करके आप हमें दर्शन दीजिए। उसी समय बुजुर्ग दंपति ने साक्षात माता लक्ष्मी और विष्णु भगवान के रूप में दर्शन दिए और कहा कि तुम दोनों ने पूरी श्रद्धा और नियम से अगहन मास का स्नान किया और गुरुवार का उपवास रखा, इसीलिए हम तुम्हें अगहन मास का वरदान देने के लिए आए थे। और अगहन मास के गुरुवार के दिन तुमने हमें श्रद्धा भाव से भोजन खिलाया और हमारा आतिथ्य सत्कार किया। तुम दोनों का सदा कल्याण होगा।
ऐसा कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। दोनों माँ बेटी इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुई। इस कहानी को सुनने का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। इस तरह मैंने आज आपको अगहन मास में सुनी जाने वाली पौराणिक कथाएं सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों और अगहन मास के महात्म्य के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।